अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
नमस्कार, प्रभासाक्षी न्यूज़ नेटवर्क देख रहे हैं आप, मैं आपके साथ प्रणव तिवारी। हम मौजूद हैं गोरखपुर महानगर में। एक पर्वतारोही जो एक मिशन के तहत और एक संकेत और संदेश के तहत तमाम ऊंची पहाड़ियों को फतह करता है, गोरखपुर का लाल है। गोरखपुर में तो ख्याति प्राप्त किया है और देश दुनिया में भी उसने अपना एक बड़ा नाम कमा लिया है। अभी तत्काल की बात कही जाए तो 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के दिन, जिस दिन हम सभी किसी न किसी शिक्षण संस्थानों में, किसी न किसी ऐसे पद पर जहां पे हम लोगों को जाना आवश्यक लगता है, तमाम पदाधिकार पदाधिकारी और हमारे स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब तिरंगा फहरा रहे थे तो वह युवा यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एलब्रुस पर चढ़ के तिरंगा फहराता है। उसके इस जज्बे को प्रभासाक्षी न्यूज़ नेटवर्क की टीम की तरफ से एक सलाम है और हमारे साथ खास बातचीत भी करेंगे। हमारे साथ साक्षात बैठे हुए हैं, हमारे बगल में ही हैं नीतीश कुमार सिंह जी। बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन है आपका।
नमस्कार सर।
हाँ,
बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं तिरंगा फहरा के आया हूँ और लोगों का साथ और सहयोग है यहाँ पे, तो बहुत ही गर्व फील होता है कि किसी दूसरे देश में जब भारत का तिरंगा फहरता है तो कहीं ना कहीं बहुत प्राउड फील होता है।
बिल्कुल, आ, लेकिन एक कठिनाई भी आती है क्योंकि कोविड का एक दौर हम लोग देख रहे हैं, उससे झेल भी रहे हैं। उसके बीच में एक ऐसा जज्बा कि नहीं, मुझे 15 अगस्त के दिन जाके झंडा फहराना है, तमाम बाधाएं भी आएंगी। पहले तो उन बाधाओं के बारे में आपसे जान लेते हैं कि किन किन बाधाओं से आपको सामना करना पड़ा।
अगर पर्वतारोहण की बात करें या किसी भी फील्ड की बात करें तो परेशानी तो हर एक चीज़ में है, और जब आप किसी चीज़ से बाहर आकर कुछ एक्स्ट्रा करना चाहते हैं तो परेशानी बहुत आती है। जैसे मैं पर्वतारोहण की बात करूँ तो तीन चीज़ों की प्रॉब्लम होती है, फाइनेंशियली, मेंटली और फिज़िकली, तीनों प्रॉब्लम्स हैं। बट कहीं ना कहीं एक जुनून और एक जज्बा है आपके अंदर तो आप अपने लक्ष्य को ज़रूर पा लेते हैं। तो वही चीज़ें थी और परेशानी कोई रुकावट बनती नहीं है, बल्कि वो और आगे मुझे पुश करती है कि और आगे बेहतर कर सकूँ मैं, और मैं यहाँ आज हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल। तो किस प्रकार का सहयोग दिया गया है, अगर हम प्रशासन या बड़े स्तर की भी बात करें तो किस प्रकार का सहयोग अभी तक आपको मिल पाया है आपके इस फतह में जो आपने अभी माउंट एलब्रुस पे चढ़ाई की है?
प्रशासन से तो कोई सहयोग नहीं मिला है और ये एक डीमेरिट भी है। मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि जब खेल के कोई आ जाता है, जब ऊंचे पद पे पहुंच जाता है तो सरकार उन्हें 10 लाख, 20 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़ देने के लिए राज़ी हो जाती है। तो क्यों ना जब एक प्लेयर जब बिल्ड हो रहा है, जब नीचे से उठ रहा है तो उसे उस वक्त दिया जाए, क्योंकि ये चीज़ें मैंने खुद ही महसूस करी हैं। छः साल हो चुके हैं मुझे पर्वतारोहण में और कई धक्के भी खाए हैं मैंने। तो कहीं ना कहीं मेरा मानना यही है कि जीरो पे उसे, जो जीरो से स्टार्ट होता है उसे उस वक्त सपोर्ट किया जाए, ना कि जब वो सौ पे पहुंच जाए।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी तो हमने देखा कि जिस तरह से टोक्यो ओलंपिक में <clears throat> भारत का प्रतिनिधित्व जो भी किया है खिलाड़ियों ने, बेहतर प्रदर्शन भी किया, उन खिलाड़ियों को काफ़ी सम्मान दिया जा रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ऐसे भी हमारे एथलीट्स हैं, जैसे कि मैं आप ही की बात करता हूँ, ऊंचाइयों को फतह कर रहे हैं और वो आपका जो टास्क होता है काफ़ी मुश्किल भरा भी होता है, लेकिन उसका अनदेखी करना ऐसा क्यों, आपकी नज़र में क्या इस, इसको देख के मानते हैं आप?
अब मैं कहीं ना कहीं वैसे अगर बात करूँ तो जो लोग ज़्यादा हाईलाइटेड हो जाते हैं तो उन्हें सपोर्ट मिलता ही मिलता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ हमारे ओलंपिक में गोल्ड मेडल कम क्यों है या आते ही शून्य के बराबर या एक ही क्यों है, क्योंकि जब आप ज़ीरो पे इन्वेस्ट नहीं करोगे तो वो सौ बनने में कितनी बार टूटेगा, और कितनी बार जब टूटता है इंसान तो कोई परेशानी आती है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम आती है, बहुत सारी घर की प्रॉब्लम्स आती हैं, तो इंसान छोड़ देता है उस फील्ड को। तो वही जो रेयर एक का दुक्का होते हैं वही आगे पुश करते हैं। तो मेरा मानना है कि जो छः करोड़ या एक करोड़ आप खेलने के बाद देते हैं, वही अगर आप दस परसेंट एक दस लाख रुपए भी अगर आप लगा दें तो आज हमारे पास ओलंपिक में आने वाले टाइम में भी बहुत प्लेयर्स और गोल्ड और आ सकते हैं हमारे पास।
बिल्कुल। आप जब भी एक चढ़ाई करते हैं, आपका एक मिशन होता है, एक संदेश को लेके जाते हैं। इससे पहले भी मैंने आपसे पूछा था तो आपने मेरे ही चैनल पे ये बताया था सबसे पहले कि इस बार जो कोरोना वॉरियर्स के नाम से, चाहे जो डॉक्टर्स हमारे दिवंगत हो चुके हैं अपने इस पूरे कोरोना काल में, उसको लेके आपका एक संदेश था। मैं फिर से चाहता हूँ कि हो सकता है कि कुछ और भी चीज़ें वहाँ पर जाके भी बदलती हैं, कुछ और लोगों को आपने डेडिकेट किया हो अपनी इस चढ़ाई को, आप वो जानकारी दीजिए।
मैं इस चढ़ाई को तीन मुख्य उद्देश्य था मेरा। अ, सबसे पहला उद्देश्य ये था कि मैं इस चढ़ाई को डॉक्टर्स को समर्पित करूंगा, हेल्थ वर्कर्स और जो भी पुलिसकर्मी, जो भी सफाई कर्मी हमारे लिए इस कोरोना महामारी में आगे आके काम कर रहे थे, क्योंकि कहीं ना कहीं हम अपने घर में सुरक्षित थे, रह रहे थे, और वो हम अपनी जान की परवाह ना करके हमारे लिए वो लोग चौबीसों घंटे खड़े थे, तो ये मैं उनको समर्पित करता हूँ। और दूसरा ये था वैश्विक महामारी, जो कि एक बहुत बड़ा टैबू है और उस चीज़ को हटाने के लिए मैं क्लाइंब किया हूँ। और एक और ख़ास बात यह है कि जो माउंट एलब्रुस की ऊंचाई है 5642 मीटर, मेरा एक मानना ये था कि जितना मीटर मैं क्लाइंब करूँगा उतना मीटर मैं वापस आने के बाद हर एक लड़की को मैं सैनिटरी पैड और मेंस्ट्रुअल हाइजीन के लिए हम लोग सपोर्ट करेंगे, हम लोग एजुकेशन प्रोवाइड कराएंगे प्रोजेक्ट बाला और सिंपली स्पोर्ट्स फाउंडेशन के द्वारा।
अच्छा, बिल्कुल। तो अगले कड़ी में मेरा एक प्रश्न और ऐड हो जाता है कि जैसे कि आने वाले समय में भी निश्चित तौर पे आप रुकेंगे नहीं, जिस हिसाब से आप लगातार अपने मिशन को अच्छे तरीके से फतह करने में लगे हुए हैं, तो अगला मिशन क्या है आपका? आने वाले समय में क्या उम्मीद करे पूरी भारत की जनता?
अ, अगला मिशन तो मेरा माउंट एवरेस्ट है, जो कि मैं 2022 में फ़तेह करूंगा और भारत और उत्तर प्रदेश शासन का भी मैं झंडा लगाऊंगा। और कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर खास होंगी, क्योंकि हर एक पर्वत से मेरा एक संदेश रहता है और वही संदेश मैं ज़रूर उस ऊंचाई से फैलाऊँ।
बिल्कुल। अंतिम में ऐसे तमाम ऐसे युवा हैं जो आपको देख के प्रेरणा ले रहे हैं, प्रेरित हो रहे हैं कि हाँ ये भी एक खेल है और इसमें भी एक रुचि दिखा के हम भी क्यों ना नीतीश की तरह ही उन ऊंचाइयों को फतह करें जिस जिस ऊंचाइयों को नीतीश ने फतह कर लिया। आप उन तमाम युवाओं को क्या संदेश देना चाहते हैं?
अ, हर किसी की ज़िंदगी में पहाड़ है, बस यही है मेरी जीवन में पहाड़ मेरा एवरेस्ट है। तो अ, अपने पहाड़ को लक्ष्य बनाएं और प्रॉब्लम्स हर चीज़ें आती हैं, कुछ चीज़ें नेगेटिव आई हैं, उस नेगेटिव को आपको पॉजिटिव एनर्जी में कैसे कन्वर्ट करना है उस पर फोकस करिए और हार मत मानिए। कुछ अच्छी चीज़ों को वक्त लगता है। अगर आपने कोई चीज़ें मान ली है कि मुझे इस चीज़ को फ़तेह करना है या इस चीज़ में आगे जाना है तो प्रॉब्लम्स आएंगी, सहयोग भी नहीं मिलेगा, लेकिन अपने आप पे भरोसा रखिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा अपने आप पे भरोसा ही मेन है और वही चीज़ आगे पुश कर सकता है। तो आगे करते रहिए और चीज़ें होंगी ज़रूर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
शुक्रिया सर।
हमारे साथ है नीतीश कुमार सिंह, युवा पर्वतारोही और जो कि राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तमाम ऊंची चोटियों पर जाके झंडा फहराए हैं और फतह भी किया है उसको। कुछ प्रशासनिक अड़चनें भी आती हैं और कुछ समस्याओं से जूझना भी पड़ता है, लेकिन उन सब के बावजूद जाके तिरंगा लहराना ये एक बड़ी उपलब्धि है नीतीश कुमार सिंह की। उन्होंने तमाम युवाओं को भी एक अपना जिस तरह से युवा आइडियल मान रहे हैं और युवाओं का कहना है कि हम भी एक ऐसे अचीवमेंट को अपने भी जीवन में लाने की प्रयास करेंगे जिस हिसाब से नीतीश कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पर वो भी काबिल तारीफ है और अपना एक सुखद संदेश तमाम युवाओं को नीतीश कुमार सिंह जी ने दे दिया। ऐसे ही तमाम हम ऐसे खिलाड़ियों से या ऐसे जो भी व्यक्तित्व के धनी हैं उनसे आपको रूबरू कराते रहेंगे। प्रभासाक्षी न्यूज़ नेटवर्क की टीम की भी एक कोशिश है जो ऐसे हैं जो देश, राष्ट्र और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपनी एक पहचान बना चुके हैं, इनसे आपको रूबरू कराते रहें। जो गोरखपुर की पहचान है वो आपके सामने लाने का एक प्रयास है, हम इसको निरंतर करते रहेंगे। गोरखपुर से प्रणव तिवारी, प्रभासाक्षी न्यूज़ नेटवर्क।